Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, इंडिया में MBBS admission NEET score पर होता है, मगर 20 ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जिनमें एडमिशन तो नीट स्कोर पर होता है, मगर इनका अपना अलग से eligibility क्राइटेरिया है। इनमें एएफएमसी और 19 एम्स शामिल हैं। इन 20 इंस्टीट्यूट के अलावा बाकी जितने भी सारे इंस्टीट्यूट हैं उसमें अगर आपने नीट क्वालिफाई कर रखा है तो आप एडमिशन ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम एएफएमसी की eligibility के बारे में बात करेंगे, उसके बाद में एम्स की eligibility के बारे में बात करेंगे कि नीट के अलावा इसके लिए और एडिशनल रिक्वायरमेंट क्या चाहिए। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि एएफएमसी में नीट की जो रिक्वायरमेंट है उसके अलावा जो क्या-क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। तो इसमें सबसे पहले ये कंडीशन है कि कैंडिडेट अनमैरिड होना चाहिए और कोर्स के दौरान मैरिड नहीं कर सकते, यानी कि कोर्स के दौरान मैरिज करने की परमिशन नहीं है। इसके बाद में दूसरा जो एडिशनल जो इसमें रिक्वायरमेंट है वो एज की है। जो नीट में एज के लिए मिनिमम एज का ही है, 17 इयर्स होना चाहिए 31 दिसंबर 21 को। लेकिन अगर आप एएफएमसी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो मिनिमम एज 31 दिसंबर 21 को 17 इयर्स होनी चाहिए और मैक्सिमम एज 24 इयर्स होनी चाहिए। इसके अलावा जो इंडियन सिटीजनशिप है वो होनी चाहिए इसमें। इसके बाद में जो एएफएमसी के लिए नॉट एलिजिबल हैं वो इन सब्जेक्ट के कंडीशन जो कैंडिडेट हैं वो इसमें नॉट एलिजिबल हैं। इसमें पैरा ए में सब्जेक्ट दिए गए हैं, ये सब्जेक्ट से पास किए हुए कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल नहीं हैं। इसके बाद में जो इसमें ओपन स्कूल से पास कर रखे हैं और जो प्राइवेट कैंडिडेट हैं वो भी इसके लिए एलिजिबल नहीं हैं। इसके बाद में एकेडमिक क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें टेन प्लस टू पास होना चाहिए, वो फर्स्ट अटेम्प्ट में ही पास होना चाहिए और इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के साथ में पास होना चाहिए। इसमें जो एग्रीगेट मार्क्स होना चाहिए इन चारों सब्जेक्ट में वो 60% होना चाहिए। इसके अलावा 50% ईच सब्जेक्ट में होना चाहिए, यानी कि इंग्लिश में 50% अलग से होना चाहिए, फिजिक्स में 50% अलग से होना चाहिए, केमिस्ट्री में 50% मार्क्स होना चाहिए और बायोलॉजी में 50% मार्क्स होना चाहिए, यानी कि ईच सब्जेक्ट में 50% मार्क्स अलग से होना चाहिए और एग्रीगेट मार्क्स इन चारों सब्जेक्ट का 60% होना चाहिए। दूसरी कंडीशन ये है कि आपने 10th तक मैथमेटिक्स सब्जेक्ट पढ़ा हुआ होना चाहिए। इसके बाद में इसमें जो आगे कंडीशन दी गई है ये तो है एएफएमसी की कंडीशन। अगर इसका हम कंपेयर करें नीट की कंडीशन से तो नीट में जो मिनिमम मार्क्स की रिक्वायरमेंट है जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए 50% की है और एससी एसटी कैंडिडेट के लिए 40% की है। तो ये डिफरेंस है। यानी कि मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आपने नीट एग्जाम दे लिया है और नीट की आप जो मिनिमम इसकी जो eligibility है वो फुलफिल कर रहे हैं तो एएफएमसी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इसके लिए ये आपको अलग से eligibility होनी चाहिए, एडिशनल eligibility अलग से होनी चाहिए। यानी कि आपकी मिनिमम मार्क्स की, एज की और मैरिज की, ये तीन कंडीशन अलग से होनी चाहिए। इसके अलावा एएफएमसी अपना अलग से स्क्रीनिंग टेस्ट कंडक्ट करवाता है और नीट स्कोर में ये मार्क्स जोड़ के मेरिट के अनुसार इसमें एडमिशन दिया जाता है। तो इसका मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा, पिछले साल इसकी क्या कट ऑफ रही थी, उससे पिछले साल क्या कट ऑफ रही थी, ये सारा मैं आपको वीडियो में समझा दूंगा इसमें एडमिशन लेने का प्रोसेस क्या है। तो ये तो हो गई एएफएमसी की बात। अब हम बात करते हैं एम्स की। तो अगर आप 19 एम्स में 1899 MBBS की सीट्स में किसी एक सीट पर एडमिशन लेना चाहते हैं एम्स में, तो नीट की जो रिक्वायरमेंट है उसके एडिशनल रिक्वायरमेंट और क्या है एम्स में, इसकी हम चर्चा करते हैं। तो इसमें एज तो सेम नीट में है, वही कंडीशन इसमें एज की है, लेकिन जो मिनिमम मार्क्स की कंडीशन है वो एम्स में थोड़ी सी ज़्यादा है। यानी कि जनरल और ओबीसी के जो कैंडिडेट हैं उनको 60% एग्रीगेट मार्क्स चाहिए इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में। इसके अलावा एससी एसटी कैंडिडेट को 50% मार्क्स चाहिए। जो नीट की कंडीशन है वो यहाँ पर जनरल ओबीसी के लिए 50 है और एससी एसटी के लिए 40% है। तो इसमें ये लिखा हुआ है, आप इसमें देख सकते हैं, ये इसमें कंडीशन दी गई है मिनिमम मार्क्स की। तो अगर आप एम्स में एडमिशन लेना चाहते हैं और आप नीट के एग्जाम दे रहे हैं तो इसके लिए एडिशनल आपको सिर्फ जो मार्क्स हैं, मिनिमम मार्क्स, उसमें ही चेंजिंग है। यानी कि नीट में 40% एस सी एस टी के लिए तो इसमें 50% चाहिए और जनरल ओबीसी के लिए नीट में 50 तो इसमें 60, यानी 10% आपको ज़्यादा मार्क्स चाहिए इसमें एम्स में एडमिशन के लिए 19 एम्स में। तो ये दो इस प्रकार के इंस्टीट्यूट हैं, यानी कि एम्स और एएफएमसी, जिनमें एडिशनल रिक्वायरमेंट है नीट के अलावा। बाकी सारे इंडिया में जितने भी सारे इंस्टीट्यूट हैं उसमें आप एडमिशन ले सकते हैं अगर आपने नीट क्वालिफाई किया है तो। उसमें आपको कोई एडिशनल रिक्वायरमेंट नहीं है किसी प्रकार की। आपने नीट दिया है तो किसी भी इंस्टीट्यूट में आप एडमिशन ले सकते हैं।
इवन जिपमर में भी आप एडमिशन ले सकते हैं। जिपमर की कंडीशन भी सेम नीट की कंडीशन ही है। बाकी इसके बारे में और कोई अपडेट मिलेगी नीट के बारे में तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।